आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारा जो नया चैनल है क्राइम अफेयर्स, उसको जरूर सब्सक्राइब करें। अब से जो क्राइम की न्यूज़ है मैं StudyGlows पे नहीं करूंगा, मैं अपने नए चैनल पे करूंगा। और बहुत ज़्यादा आपने उसको प्यार दिया, बहुत जल्दी ग्रो किया, बट तीन महीने से मैं एक्टिव नहीं था। अब से डेली लेक्चर आ रहा है पिछले एक हफ्ते से, तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक दिया है। तो यहाँ बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, मैं आपको ज्योग्राफी बताऊंगा। Geography is very very important. अगर आपको समझ नहीं आ रही एक चीज़, जिसका एनसीईआरटी का कोर्स भी मैंने बनाया है, पर ज्योग्राफी मैंने ऐसे भी पढ़ाई है, जीसी लियों का पूरा रिव्यू किया है, इंडियन ज्योग्राफी मैंने यूट्यूब पे अवेलेबल है, पढ़ाई है। तो अगर ज्योग्राफी की हम बात करते हैं तो देखिए इसमें रिवर सिस्टम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप इंडियन रिवर सिस्टम डालिए, StudyGlows आपको पता चल जाएगा। तो देखिए अगर India की बात करते हैं तो भारत में दो रिवर सिस्टम है, ठीक है ना। भारत में एक हिमालयन रिवर सिस्टम है, यानी कि हिमालय से जो नदियां ओरिजिनेट होती हैं, जो कि पेरिनियल है। पेरिनियल मतलब सालों सालों में पानी रहेगा। कैसे पानी रहेगा? एक तो ग्लेशियर से पानी आ रहा है, दूसरा जब ग्लेशियर से नहीं पानी आ रहा तो बरसात हो रही है। दूसरा हमारा पेनिनसुलर रिवर सिस्टम है, जो कि साउथ India में ढेरों नदियां आपको देखने को मिलेंगी। भारत एक ब्लेस्ड नेशन है। आपको पता है इधर ईस्टर्न, इधर ईस्टर्न घाट, इधर वेस्टर्न घाट्स है, ढाल इस तरफ है, तो सारी नदियां बे ऑफ बंगाल, ज्यादातर नदियां बे ऑफ बंगाल वो ईस्ट फ्लोइंग, इधर फ्लोइंग रिवर है। तो उसमें देखेंगे ना जो ढाल बहुत, मतलब जो ईस्टर्न घाट्स का इस बहुत अनयूजुअल है वो, ठीक है ना, मतलब बहुत ही टेढ़ा मेढ़ा है। भारत का वेस्टर्न घाट तो बिल्कुल स्मूथ है, ये बहुत टेढ़ा मेढ़ा है क्योंकि नदियां काटती जाती हैं, ठीक है ना। तो ये हिसाब किताब है। तो पेनिनसुलर रिवर सिस्टम में जब बारिश होती है तो पानी होता है, जैसे नर्मदा होगी, गोदावरी को दक्षिण गंगा बोला जाता है, 1600 किलोमीटर लंबी नदी है, ठीक है ना, क्योंकि भारत ऐसे सकरा होता जाता है पेनिनसुलर India, तो नदियों की लेंथ छोटी होती जाती है। लेकिन जो हिमालयन रिवर सिस्टम है वो बहुत बड़ा है, ह्यूज, 2800 किलोमीटर का कैचमेंट एरिया किसका, मतलब देखिए पहले तो आप ये समझिए कि जो हिमालयन रिवर सिस्टम में है उसमें तीन नदियां आती है। कौन कौन सी आती हैं? सबसे पहले आती है आपकी इंडस, जो लगभग ढाई हजार स्क्वायर किलोमीटर का, मतलब बहुत लंबा कैचमेंट एरिया है। उसके बाद आपकी आती है गंगा, जो पूरे भारत, उत्तर भारत को जीवन देती है। फिर आती है आपकी ब्रह्मपुत्रा, जो पूरे नॉर्थ ईस्ट को जीवन देती है, समझ रहे हो। गंगा और ब्रह्मपुत्रा दोनों ही बांग्लादेश होते हुए बे ऑफ बंगाल से मिल जाती है। सिंधु नदी जो है वो अरेबियन सी में गिरती है। सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस बहुत बड़ी नदी है। तो अब भारत ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया है। वो डिसीजन क्या कि नदी को रोक देंगे, हम इस नदी का पानी बंद कर देंगे। लेकिन क्या यह इंडस है? नहीं, इंडस नहीं होगा। सिंधु नदी को जिस दिन हमने रोक दी उस दिन Pakistan खत्म। वो है Ravi. शाहपुर कांडी डैम हमने बना लिया है।
साढ़े ग्यारह सौ क्यूसेक्स ऑफ वाटर जो है वो Pakistan में जाता था, फर्जी का जाता था वो, ठीक है। अब हम शाहपुर कंडी डैम, डैम का काम क्या होता है? इरिगेशन पर्पस, बड़े-बड़े दरवाजे होते हैं, स्टोर करता है वाटर, ठीक है, वाटर पर पानी जरूरत के समय काम आएगा। तो अब Ravi का पानी जो है वो हम स्टोर करने वाले हैं। इससे बत्तीस हजार हेक्टेयर्स जो सांबा और कठुआ डिस्ट्रिक्ट, बहुत अच्छी बात है, वंदे भारत कठुआ तक चला दिया, आगे उधमपुर आता है, ठीक है। उसके बाद फिर आपको पता ही है कि और आगे निकल जाता हो भैया, वैष्णो देवी, क्या बात है। तो अब यहाँ पे इस नदी का पानी, तो ये कश्मीर के लोगों को, जम्मू के लोगों को पानी मिलेगा, ठीक है। अब ये नदी का पानी रोक दिया, रोका क्या मतलब रोका नहीं है, हमने डैम बनाया है जो कि बन रहा था, और इसको अब मतलब ये पूरा बन के तैयार हो गया है। वैसे आपको बता दूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट है डैम्स। अब बात यह है कि Pakistan में ये नदियाँ जाती हैं, कैसे जाती हैं? हिमालयन रिवर सिस्टम में अभी मैंने आपको बताया सिंधु नदी, इंडस रिवर है। अब इंडस रिवर जो है, चलो मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ ये रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है। तो इंडस रिवर जो है वो हिमालय से ओरिजिनेट होती है, ग्लेशियर है, ठीक है, बताओ क्या नाम है? ब्रह्मपुत्रा तो चेमायुंगडुंग ग्लेशियर, ये बताओ। तो यहाँ से ये नदी आप देख रहे हो, इंडस, झेलम, चेनाब, ध्यान से देखना, इधर है ना, इंडस, झेलम, चेनाब, ये वेस्टर्न रिवर है। नीचे वाली है सतलज, कहाँ चला गया यार इधर, हाँ Ravi, बीस सतलज, ये ईस्टर्न है। तो ऊपर वाली ये जो नदियाँ हैं ये ट्रिब्यूटरी हैं। ट्रिब्यूटरी मतलब क्या होता है? पानी ट्रिब्यूट करती है, पानी ये सिंधु नदी में जाके मिल रही है और ये Pakistan जा रही है। इसका कंट्रोल Pakistan के पास है, अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस इन नदियों का Pakistan के पास है, यानी कि जो नदियाँ हैं वो भारत की बदौलत Pakistan में जा रही हैं। अगर भारत बंद कर दे, आपको बता दूँ कि कई बार ऐसा होता है, अगर आप देखो, मैंने एक बहुत अच्छा लेक्चर दिया था StudyGlows पे, वाटर वॉर्स, पूरी दुनिया में आज युद्ध पानी की वजह से, इजराइल में युद्ध पानी की वजह से, चाइना पानी की वजह से युद्ध कर रहा है, देखिएगा बहुत गहरा लेक्चर है, आप उसको जरूर देखिएगा। तो ये पानी की वजह से युद्ध है। तो भारत ने कभी भी पानी को, मतलब ये हमारी, आप ये समझिए कि हम इतने अच्छे हैं, भारत इतना महान देश है कि हमने अपने महानता का प्रदर्शन किया है। इंडस वाटर ट्रीटी हमको करने की जरूरत नहीं थी, पर 1960 में अयूब खान और जवाहरलाल नेहरू, हालाँकि जवाहरलाल नेहरू का इसको सिक्स्थ ब्लंडर बोला जाता है, पर देखिए इंसानियत है और हम उसके लिए जाने जाते हैं। हमने Pakistan को पानी दिया, Pakistan ने जो बोला, Pakistan मतलब 12 आर्टिकल होने चाहिए, दिए, कोई बात नहीं। 9 आर्टिकल, नौवां आर्टिकल में आप इसमें डालिए डिस्प्यूट रहे, मैं कह, कोई दिक्कत नहीं है। आर्टिकल 9 में क्या है, अगर मान लीजिए इसको लेके कोई डिस्प्यूट होता है तो उसको हम रिजॉल्व कर सकते हैं। अभी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊँगा।
बोला कि 80 प्रतिशत पानी हमको चाहिए, ले लो। सिंधु नदी का 80 80 परसेंट वाटर Pakistan में जाता है 20 परसेंट हम यूज़ करते हैं। तो ये हमने Pakistan को दिया है, आपको पता है। हम इसको रोक सकते हैं, और अगर हमने इसको रोक लिया तो Pakistan में Pakistan में पानी तक नहीं रहेगा, बहुत बड़ी मुश्किल हो जाएगी। लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि इंसानियत सबसे बड़ी है, लोगों में कोई बैर नहीं है। जो भी हो यार, अभी उन्नीस सौ सैंतालीस से ही तो ये बंटवारा हुआ है, पहले तो अपने ही थे, तो ये चीज है। लेकिन सरकारों का क्या, कमिश्नर बैठाए जाते हैं, हर साल मिलते हैं। अब ये वाली जो नदियाँ हैं इस पे तो Pakistan यूज है, और नीचे वाली जो नदियाँ हैं वो भारत यूज करेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पंजाब को लैंड ऑफ फाइव रिवर्स बोला जाता है, ये पाँचों नदियाँ पंजाब में बहती हैं, इसीलिए पंजाब में खेती बहुत बढ़िया होती है। आपके साथ भी कुछ बहुत अच्छी चीज होनी चाह रही है दोस्तों। हमारा जो ये गोल्डन फ़ेज़ शुरू हो गया है, परसों से जो हम लाइव क्लास लेंगे पॉर्न एडिक्शन को खत्म करने की, आखिरी 25 क्लास है ये, और ये अभी दो फ़ेज़ कंप्लीट हो गए, 50 दिन तक हमने हर दिन लाइव क्लास ली है। फ़ेज़ वन 25 जिसमें टेक्निक्स बताई, फ़ेज़ टू एडवांस टेक्निक बताई, लेकिन जो आखिरी फ़ेज़ है ना, ये गोल्डन फ़ेज़ है, ट्रांसफॉर्मेटिव फ़ेज़ है, कमाल हो जाएगा दोस्तों। आज और कल हमने सेल चलाई है, साढ़े तीन सौ रुपए का बस हमने ये कोर्स रखा है, और सारी क्लासेस वैसे भी रिकॉर्डेड फॉर्म में है, और ये जो आखिरी 25 क्लासेस है ना, कमाल है। तो आप जरूर कोर्स को अवेल करें, StudyGlows App को डाउनलोड करें। तो अब क्या है, अब देखिए भारत ने बोला कि यूज करो, लेकिन भारत के साथ दिक्कत क्या है? देखिए Pakistan जो है ना, वो हमारे साथ कई बार इसको लेकर बदतमीजियाँ करता रहा है। आपको याद होगा पिछले साल भारत ने बोला था तीन महीने के अंदर रिप्लाई दो, वरना इंडस वाटर ट्रीटी का प्लेन बना के उड़ा देंगे, है ना। क्यों? दो प्रोजेक्ट, किशन गंगा और रातले। किशन गंगा प्रोजेक्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट रहा, दोनों ही प्रोजेक्ट को साढ़े पांच हजार करोड़ में बनाया गया लगभग लगभग। रातले अभी बन रहा है, अभी बना नहीं है, मल्टी मिलियन डॉलर प्रोजेक्ट है वो। लगभग साढ़े आठ सौ मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी वो कश्मीर को देगा। ये साढ़े तीन सौ मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी जो है, जो किशन गंगा प्रोजेक्ट है, वो कश्मीर को देगा। किशन गंगा कौन नदी है? झेलम की, ठीक है, वो बेसिकली झेलम की ट्रिब्यूटरी है। और ये रातले जो है वो चेनाब की है, वो बन रहा है। 2018 में इसको पूरा कर दिया हमने। अब पिछले साल ये हमने बोला कि भैया देखो बहुत हो गया है, इंडस वाटर ट्रीटी में हमको मॉडिफिकेशन चाहिए। क्यों? क्योंकि Pakistan इस पर आपत्ति जता दी थी। बल्कि Pakistan दोस्तों अपने डैम बना के बैठा हुआ है, मंगला डैम बनाया उसने, और भी बहुत सारे डैम उसने Pakistan साइड पे बनाया, हमने कुछ नहीं बोला, चलो कोई बात नहीं, तुमको पानी की जरूरत है। हमने अगर डैम बनाए, क्यों? क्योंकि हम कश्मीर के लोगों को वो पानी देंगे, तो इनको मिर्ची लग रही है। तो Pakistan आर्टिकल, देखिए इसमें बारह आर्टिकल है, आर्टिकल नौ में डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की बात है, वो भी तीन स्टेप प्रोसेस है। पहले स्टेप में अगर आपको कोई दिक्कत है, आओ सवाल जवाब आपस में ही निपटा लेते हैं। दूसरे स्टेप में डिफरेंस डिफरेंस है तो न्यूट्रल कमिश्नर ले आओ। तीसरे में डिस्प्यूट रेजोल्यूशन की बात की गई है। अब भारत ने बोला कि चलो हम न्यूट्रल कमिश्नर ले आते हैं, Pakistan ने बोला नहीं नहीं, मुकदमा चाहिए, मुकदमा चाहिए, वर्ल्ड बैंक जाएँगे हम, वहाँ पे जज लेके आओ और वो दिखा डिसाइड करेगा कि आप जो कर रहे हो सही कर रहे हो। भारत ने बोला भैया हमने तुमको कितनी बार बोला है, तुम्हारी वजह से हमारा प्रोजेक्ट डिले हुआ, हमने तुमको बार बार नोटिफाई किया हम क्या करने वाले हैं, तुमने जवाब दिया नहीं, आलस तुम्हारे रग रग में है, और अब ये तुम बैठ के हमसे नेतागिरी कर रहे हो कि वर्ल्ड बैंक चले जाओ तो यहाँ चले जाओ तो वहाँ चले जाओ। तो Pakistan ने बोला नहीं। अब वर्ल्ड बैंक ने दोनों बातें मान ली कि ठीक है भैया हम भारत की भी सुन लेंगे, न्यूट्रल कमिश्नर की, और इनका भी डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कर लेंगे, कोई बात नहीं। तो पिछले साल भारत ने नोटिस दिया था, हालाँकि बातचीत से मामला सुलटा दिया गया, बट अभी भी दोस्तों इंडस वाटर ट्रीटी की इसकी मॉडिफिकेशन की मांग हर वक्त करती जा, मतलब ये भारत की तरफ से है। वॉर में दोस्तों मतलब आप ये समझिए कि दूसरे देश को तड़पा दिया जाता है, बट भारत ने कभी भी ऐसा नहीं किया। हम तीन वॉर लड़ चुके हैं, लेकिन हमने कभी भी ऐसा कदम नहीं उठाया और उठाना भी नहीं चाहिए, क्योंकि भारत को यह बैकफायर कर सकता है। हालाँकि हम कर देंगे, कोई कुछ नहीं, घंटा कोई कुछ नहीं उखाड़ सकता, लेकिन क्या होता है ना कि फिर Pakistan इसको सिंपैथी गेन करने के लिए इंटरनेशनल पोडियम पे और भारत में प्रेशर आ सकता है, और भारत ऐसा करेगा भी नहीं। ये एक पॉजिटिव ट्रीटी, आपको बता दूँ कि एक इंडस वाटर ट्रीटी ऐसी है जिससे भारत और Pakistan अभी तक कायम है। अब ये क्यों कायम है, आप, मैं आपको बताता हूँ क्यों, क्योंकि इसमें भारत का लॉस है। अगर इसमें Pakistan का लॉस होता तो वो ऐसा कोई देश नहीं है जहाँ पे ना जाता, कहता भैया भैया हमारा ये सॉल्व कर दो, क्योंकि इसमें Pakistan की दिक्कत नहीं है, Pakistan का इसमें प्रॉफिट है, तो Pakistan ने कभी भी इसमें बात नहीं उठाई। और भारत क्यों ही बात उठाएगा, क्योंकि भारत को तो लॉस है एक तरीके से, ठीक है, हम पानी उतना नहीं यूज कर पा रहे। भारत ने कहा हमारे पास और भी नदियाँ हैं, कोई बात नहीं, तुम हमारे छोटे भाई की तरह हो, ठीक है, लेकिन क्या Pakistan ये छोटा भाई इतना नाकारा है कि आपको पता ही है कि क्या क्या करता रहता है। तो अब बात यह है कि कभी भी भारत ने कितनी भी एक्सट्रीम सिचुएशन आ गई, ये कभी करना, और ये एक सक्सेसफुल ट्रीटी हुई है हम दोनों के बीच में, सारी ट्रीटियों का उल्लंघन हुआ है, शिमला ट्रीटी से लेकर पता नहीं सारी ट्रीटी, ठीक है, लेकिन ये एक ऐसी ट्रीटी है जिसको कभी भी तोड़ा नहीं गया क्योंकि Pakistan के फेवर में है। तो इससे पहली बात यह जाती है कि हम कभी भी कोई ट्रीटी को तोड़ते ही नहीं है, यह Pakistan की तरफ से आता है, सबसे पहली बात तो ये। अब अगर हम इसकी बात करें, आज Ravi रिवर की बात करें, तो पीवी नरसिम्हा राव ने इस प्रोजेक्ट को चालू किया था 1995 में, ठीक है। इसमें बड़ी दिक्कतें हुई, बहुत ज्यादा दिक्कतें हुई। फाइनली 2018 में नरेंद्र मोदी ने इसका इनॉग्रेशन किया और अब जाके ये बोला गया कि फालतू में पानी Pakistan में जा रहा था, Pakistan उसका यूज, यूज तो कर नहीं रहा था, ये तो हमारे राइट्स में है, तो हम इसका पानी जो है यूज कर लेंगे और ये जितने भी हमारे जम्मू कश्मीर के भाई हैं उनको हम पानी देंगे ताकि उनको, आपको बता दूँ कि देखिए क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर एक वैली रीजन है, ठीक है, आप समझिए। अब वहाँ पे ग्लेशियर से पानी आता रहता, नदियाँ बहुत खूबसूरत नदियाँ हैं वहाँ पे, नीलम नदी हो गई, नीलम वैली हो गई, जबरदस्त, मतलब अल्टीमेट। तो अब क्या है कि बीस हज़ार मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी हम जनरेट कर सकते हैं, लेकिन अभी हम बहुत कम कर रहे हैं, उससे आधी से आधी कर रहे हैं। तो आप क्यों कर रहे हैं? डैम बनाओ। हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर का अच्छा यूज़ हो सकता है, बट हमको समझना पड़ेगा कि उसको भी इकोलॉजी को देख के हमको डैम बनाना है, जो कि बनाए जा रहे हैं। डैम बनाते हैं, वो पानी जो है वो कश्मीरियों को मिलता है, जिससे इरिगेशन की प्रॉब्लम सॉल्व होती है, इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम सॉल्व होती है और डोमेस्टिक पर्पसेस की प्रॉब्लम सॉल्व होती है। पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन कहीं नहीं कि Pakistan इसमें अड़ंगा लगाता है। पहली बात तो यह कि Pakistan इसलिए अड़ंगा लगाता है क्योंकि वो नहीं चाहता कि कश्मीरियों को कोई फ़ायदा मिले। वो चाहते हैं कि कश्मीरी जो है वो हमेशा गरीब रहे, हमेशा परेशान रहे, क्योंकि उनका मेन यही मोटिव रहता है कि किसी तरीके से इनको दंगा भड़का दे, लड़ाई करवा दे, बस ये ठीक है। वो जैसा उनके देश का हाल है वैसे यहां पे चाहते हैं। तो बार बार इस पे सवाल उठा देता है अगर भारत कुछ भी काम करता है तो। लेकिन इस बार भारत ने बोला कि भैया देखो, इस पानी का तुमको तो कोई जरूरत है नहीं, तो हम यूज कर लेते हैं। तो अब बड़ी बात यह है कि क्या इंडस वाटर ट्रीटी पे भी कोई बड़ा कदम लिया जाएगा? जवाब है नहीं। भारत अभी ऐसे कोई मूड में नहीं है, क्योंकि भारत के पास वैसी बहुत सारी नदियाँ, दूसरा भारत को सबके रिपरकशंस पता है। हाँ, बहुत ही एक्सट्रीम सिचुएशन में हो सकता है ट्रीटी रिवोक कर दी जाए भारत की तरफ से, क्योंकि यहां पे गाड़ी की स्टीयरिंग भारत के पास है। अब वो तो हमारा बड़प्पन है कि इतना कुछ होने के बावजूद तुम इतना बोल देते हो हमारे लिए, हम कुछ करते नहीं हैं, वरना करने पे आए तो बहुत कुछ हो सकता है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें हमको समझनी पड़ेगी। तो ये लेक्चर था, I hope आप समझेंगे। बाकी मैंने रिवर सिस्टम पे पूरा लेक्चर लिया है, है ना। देखिए, हम सब चाहते हैं कि Pakistan से हमारे रिश्ते बहुत अच्छे हो, क्योंकि Pakistan अल्टीमेटली हमारा पड़ोसी है। बहुत जरूरी है ये कि हम अपने पड़ोसियों से रिश्ते अच्छे लगवाना के रखें, बट बात यह कि पड़ोसी नहीं चाहता कि हमसे रिश्ते अच्छे हो, लोग चाहते हैं वहां पे, लेकिन यहां की जो सरकारें हैं वो बिल्कुल अगेंस्ट है, आर्मी बिल्कुल अगेंस्ट है, क्योंकि उनके प्रोपेगेंडा को वही सूट करता है। करप्ट है वहां पे आर्मी, उनको पैसा मिलता है, लोग बाहर में जाएं, चाइना से पैसा मिल रहा है, हर जगह से पैसा मिल रहा है, तो उनके प्रोपेगेंडा को ही सूट करता है। मेन विलन हमारा चाइना है और Pakistan का भी मेन विलन चाइना है, ठीक है। बट वही है ना कि देखो, जो जिसके इंटरेस्ट में काम आए। फिलहाल ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.